हेलो गाइस, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। फाइनली गाइस, आज का जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपने B.Ed में अभी तक एडमिशन नहीं लिया है, साथ ही साथ हम बात भी करेंगे कि B.Ed फर्स्ट ईयर के रिजल्ट कब तक आ रहे हैं, क्योंकि आप सभी को मैंने लास्ट वीडियो में बताया भी था कि नवंबर के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में आपके रिजल्ट आ जाएंगे। तो गाइस, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो आप सभी लोग इस चैनल को subscribe कर लेना, क्योंकि यहाँ पर जितने भी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन होते हैं B.Ed के रिगार्डिंग, वो सारे अपडेट्स हम आपको यहाँ पर ला के देते हैं। साथ ही साथ चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय की क्लासेस भी हम अपने चैनल पे चलाएंगे, जो कि जल्दी ही चलेंगी, because अभी B.Ed के एडमिशन चल रहे हैं। एडमिशन कंप्लीट होते ही आपकी क्लासेस यहाँ चलना शुरू हो जाएंगी। गाइज़, अभी तक अगर आपने एडमिशन नहीं लिया है तो आज का वीडियो आपके लिए है। B.Ed कॉलेजों में 1.90 लाख सीटें खाली हैं, सीधे प्रवेश शुरू, यानी अब आप जो है Direct Admission अपना ले सकते हैं, क्योंकि अब भी बहुत सारी सीटें खाली हैं B.Ed कॉलेजों में। 9 नवंबर तक का मौका है। छात्रों ने पूल काउंसलिंग में भी नहीं दिखाई रुचि। पूल काउंसलिंग सबसे लास्ट में आपका होता है, उस काउंसलिंग में भी बहुत कम ही बच्चे रहे, जिसकी वजह से अभी सीटें खाली हैं। तो फाइनली गाइज, अभी आप जो है अपना एडमिशन ले सकते हैं अगर अभी तक आपने एडमिशन नहीं लिया है, क्योंकि 9 नवंबर तक का मौका है। अब जो Direct Admission होगा इसमें आपको कुछ करना नहीं है, आपको सीधा सीधा कॉलेज से संपर्क करना है और कॉलेज में जाके आपको अपना एडमिशन लेना है। कॉलेज में आपको अब आपको बावन हज़ार दो सौ की डीडी भी नहीं लगानी है, अब सीधा सीधा एडमिशन आपका कॉलेजों में हो जाता है। और Direct Admission की खास बात यह है गाइस, सब कुछ सही रहेगा, स्कॉलरशिप भी आएगा। अगर आपने अगर आप एंट्रेंस एग्जाम में बैठे थे तो सारी चीज़ें होती हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस आपका फ़ीस भी कम लग जाता है, इंस्टॉलमेंट की भी सुविधाएं मिल जाती हैं, क्योंकि बहुत सारे कॉलेजों की सीटें खाली रहती हैं। तो अभी जो फीस है यहाँ पर डीडी तो लगता नहीं है, तो आप डायरेक्टली जाके अपने कॉलेजों में एडमिशन ले सकते हैं। जिस भी कॉलेज में सीटें खाली हैं, जहाँ भी आप जानते हैं, जाके अपना एडमिशन ले सकते हैं। प्रदेश के B.Ed कॉलेज में 1.90 लाख से अधिक सीटें खाली पड़ी हैं। बुंदेलखंड विश्वविद्यालय ने अब B.Ed की डायरेक्ट काउंसलिंग शुरू कर दी है। अब छात्र सीधे कॉलेजों में जाकर प्रवेश ले सकते हैं। ये काउंसलिंग 9 नवंबर तक चलेगी। बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी ने B.Ed की काउंसलिंग 15 सितंबर से शुरू की थी। तीन चरणों की काउंसलिंग पूरी होने के बाद 22 अक्टूबर को पूल काउंसलिंग शुरू हुई। इसमें एक एक से 4.22 लाख रैंक तक के अभ्यर्थी को शामिल होने का मौका दिया गया। 31 अक्टूबर को पूल काउंसलिंग में शामिल अभ्यर्थियों की कॉलेज आवंटन किया गया। पूल काउंसलिंग में महज पंद्रह प्रवेश हुए हैं। अब बृहस्पतिवार को सीधी आ, सीधी काउंसलिंग शुरू हो गई है। बताया गया है कि 9 नवंबर तक चलने वाली इस काउंसलिंग में छात्र छात्राएं सीधे कॉलेज में पहुंचकर प्रवेश ले सकेंगे। छात्र के पहुंचने पर कॉलेज के बीयू की काउंसलिंग वेबसाइट पर जाकर लॉगिन करना होगा। इसके बाद बीयू द्वारा एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिसे कॉलेज को अपनी लॉगिन पर सत्यापित करना होगा। इसके बाद छात्र की पंजीकरण आईडी लिखनी होगी। फिर अभ्यर्थी के पंजीकृत मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। छात्र द्वारा ओटीपी बताने पर वेबसाइट पर छात्र की पूरी डिटेल खुल जाएगी। छात्र द्वारा फीस जमा करने पर प्रवेश कन्फर्म कन्फर्म हो जाएगा। इसके बाद छात्र कॉलेज में जाकर प्रवेश ले सकेंगे। तो गाइज़ अभी अगर आपने एडमिशन नहीं लिया है तो एक लास्ट मौका आपको इस सत्र में बीएड में एडमिशन लेने का मिल रहा है, आप जाके अपना एडमिशन ले सकते हैं। गाइज़ आपके बीएड फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के रिजल्ट्स तो अभी आए नहीं हैं, और हाँ आपका रिजल्ट इसी वीक में, आपके नेक्स्ट वीक में आने की पूरी पॉसिबिलिटी है आपका पंद्रह, क्योंकि नौ नवंबर तक ही आपके एडमिशन चल रहे हैं बीएड का। अगर इस वीक में आपका नहीं आता तो सेकंड वीक में आपका एडमि मतलब रिजल्ट आ ही जाएगा, नहीं पंद्रह नवंबर तक के आपका रिजल्ट आने की पूरी संभावना है और रिजल्ट आ ही जाएगा, उसमें दो राय नहीं है, आपके रिजल्ट्स आ जाएंगे। क्योंकि बहुत कॉलेजों में बात किया बहुत सारे लोगों से, तो सभी का अपडेट यही है कि पंद्रह नवंबर के पहले पहले आपके रिजल्ट्स आ जाना चाहिए। तो गाइस ठीक है, जो भी अपडेट होगा आपको चैनल पे मिलता रहेगा, चैनल को subscribe कर लीजिएगा, सारे ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन हम आपको अपने चैनल पर ला के देते रहते हैं। Thank you, जय हिंद।